Tahir Gora के शो बिला तकल्लुफ़ में मैं haleema sadia आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज के शो में बातचीत का आगाज़ हम उन तीन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की गिरफ्तारी के हवाले से करेंगे जिन्हें आरसीएमपी ने हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के इल्ज़ाम में तीन मई को गिरफ्तार किया था। इनकी कोर्ट में पहली पेशी सात मई को वीडियो लिंक पर हुई। प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो पहले ही निज्जर के कत्ल में भारत पर इल्ज़ाम धर रहे हैं। अब इन गिरफ्तारियों के बाद भारत कनाडा के ताल्लुकात क्या रुख इख्तियार करते हैं, इसका जायज़ा लेंगे। अमेरिका में सदर Biden ने यूनिवर्सिटियों के अंदर फ़लस्तीन के हक में होने वाले मुजाहरों के तनाजुर में बढ़ते Anti-Semitism पर खदशे का इजहार क्यों किया है? भारत में इलेक्शंस का तीसरा राउंड अप मुकम्मल हुआ। ताज़ा projections का जायज़ा लेते हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तानी फ़ौज के आईएसपीआर ने Imran Khan की हिमायत से किसी किस्म की बातचीत के इम्कान को रद्द कर दिया है और 9 मई के ज़िम्मेदारान पर सख्त कार्रवाई का अंदिया किया है। तो चलिए आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। बातचीत हम शुरू करेंगे उन तीन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की गिरफ्तारी के हवाले से जिन्हें आरसीएमपी ने हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के इल्ज़ाम में तीन मई को गिरफ्तार किया था। इनकी कोर्ट में पहली पेशी सात मई को हुई। प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो पहले ही निज्जर के कत्ल के इल्ज़ाम पर भारत को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। अब इन गिरफ्तारियों के बाद भारत कनाडा के ताल्लुकात किस तरफ जाते नज़र आते हैं?
जी, प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो ने 18 सितंबर 2023 को कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर कहा था कि हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल के पीछे भारतीय हुकूमत का हाथ है। उन्होंने कहा था कि मेरे पास credible information of a credible link है और उस पर फिर लोगों का ये ख्याल था कि ये शायद कोई बहुत बड़ा ग्रुप है जिसके बारे में प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो को इंफॉर्मेशन मिली है जिन्होंने निज्जर का कत्ल किया है। और मुझे याद है कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो के इस स्टेटमेंट के बाद जो उन्होंने पार्लियामेंट में दी, कनाडा की इंटेलिजेंस सिक्योरिटी सर्विस के फॉर्मर डायरेक्टर ने एक इंटरव्यू में सीबीसी को कहा कि अगर भारत इसके पीछे है तो इसके जो निज्जर के कातिल हैं वो तो छोड़ चुके होंगे कनाडा और अब कोई आठ नौ महीने बाद तीन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जो पंजाब से जिनका ताल्लुक है, जो कनाडा आए कोई दो से पाँच साल के अंदर, जिनकी उम्रें जो हैं वो बाईस साल से अट्ठाईस साल बताई जा रही हैं। एक का नाम करण बरार है, एक का नाम करणप्रीत सिंह है, एक का नाम कमलप्रीत सिंह है। इनकी पिक्चर्स भी आ चुकी हैं मीडिया में। तो प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने 18 सितंबर को जिस तरह ये बात की थी तो लगता था कि कोई बहुत ही डिफरेंट लोग हैं जिन्होंने ये कत्ल किया। मगर अब आठ नौ महीनों बाद गिरफ्तारी हुई है तो थोड़ी सी इसमें लोगों को ये हैरत हो रही है कि भाई अब गिरफ्तारी क्यों हुई, अगर उनके पास क्रेडिबल इंफॉर्मेशन तब थी और जिनकी गिरफ्तारी हो रही है वो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, तो लोग इस पे थोड़े से स्केप्टिकल हो रहे हैं कि भाई ये क्या खेल तमाशा है। वो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स जिनका ताल्लुक सिख कम्युनिटी से है और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स तो शायद नहीं समझे जाते इस तरह के बहुत ही स्टेट लेवल के मर्डर के पीछे। लेकिन अब बहरहाल वो गिरफ़्तार हुए हैं, आरसीएमपी ने इस पर अपनी जो है इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। तो ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि जो बात प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने 18 सितंबर 2023 को की थी उस पर गिरफ्तारी अब हो रही है। लगता तो यूँ था जैसे प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त ऐलान किया था कि हर चीज़ उनको मालूम है, इतने यकीन से वो कह रहे हैं, क्रेडिबल लिंक दे रहे हैं, तो ये लगता था कि अब शायद इस पर कोई एक्शन या तो होने वाला है 18 सितंबर 2023 के फ़ौरन बाद, लेकिन जो एक्शन हुआ है वो तो बहुत बाद में हुआ है और जो उसके अब रिजल्ट्स हैं वो बाद में पता चलेगा। अब तीन मई को ये इंटरनेशनल स्टूडेंट्स गिरफ्तार हुए थे, सात मई को इनको वीडियो लिंक के ज़रिए बीसी कोर्ट में पेश किया गया है। अब आपका एक और इसमें जुड़ा हुआ सवाल था कि अब भारत और कनाडा के ताल्लुकात किस रुख को जाएंगे। ताल्लुकात पहले ही बहुत ख़राब हैं और इन ताल्लुकात के हवाले से कह दिया है ऑलरेडी जयशंकर जी ने, जब उनको ये खबर मिली तो उन्होंने कहा कि बात यह है कि ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए समस्या है। कनाडा में एक वाक़या होता है, एक कत्ल होता है, कनाडा में वो स्टूडेंट्स पकड़े जाते हैं जिनको कनाडा ने खुद वीज़ा दिया था और आ, हमारे जो इंडिया के यहाँ पे हाई कमिश्नर हैं उन्होंने भी किसी मीडिया पे बात की, उन्होंने कहा भाई ये कनाडा में कत्ल होता है, इसमें हमारा क्या लेना देना। लेकिन ये स्टेटमेंट्स जो है दोनों देशों की अपनी जगह पे ताल्लुकात बहुत कशीदा हैं, क्योंकि जिस तरह भारत को मीडिया पे पेंट किया जा रहा है और फिर जो खालिस्तानी एलिमेंट्स हैं जिस तरह भारत के ख़िलाफ़ विरोध कर रहे हैं, तो उससे भारत को कोई नुकसान तो नहीं है, भारत में खालिस्तान को बनने वाला नहीं है, मगर एक बहुत ही जिसे कहते हैं गलत फ़ज़ा कायम है, जिस फ़ज़ा के नतीजा में भारत को एक विलन के तौर पर कैनेडियन मीडिया भी पेश कर रहा है, कैनेडियन पॉलिटिशियंस भी पेश कर रहे हैं, और ऑफ कोर्स भारत इसको कोई अच्छा नहीं समझ रहा और तल्लुकात मज़ीद ख़राब हो गए। हालांकि इस कत्ल के पीछे जो तीन स्टूडेंट्स पकड़े गए हैं, अब ये अभी तो साबित होना है कोर्ट में जाके, अभी तो उसमें वक्त लगेगा, शायद चंद साल लग जाएं, फिर मोटिव समझ आएगा कि उन स्टूडेंट्स ने अगर वाकई उन्होंने मारा है, क्योंकि अभी तो उन पे इल्ज़ाम है, अभी तो वो एलेज्ड हैं, इस केस में चार्जेस लगे हैं, तो उससे पहले ही इतनी फ़ज़ा भारत के ख़िलाफ़ कर दी है खालिस्तानी एलिमेंट्स ने, उसमें कनाडा के पॉलिटिशियंस भी इन्वॉल्व हैं। तो बहरहाल तल्लुकात दोनों देशों के मज़ीद ख़राब, पहले ख़राब है, मज़ीद ख़राब होंगे,
मज़ीद ख़राब होंगे। चलिए, अब कनाडा के खालिस्तानी अनासर इन गिरफ्तारियों के बाद कहीं सिटीज़न कोर्ट लगा रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर मोदी के पुतले को एक जेल नुमा पिंजरे में कैद कर रखा है। इस तरह की हरकतों को आप कैसे देखते हैं?
बड़ी ये डिस्टेस्टफुल घटिया हरकतें हैं। पहली बात यह है कि कोर्ट, सिटीज़न कोर्ट्स नामी कोई शय नहीं होती। इसका मतलब है कि मजाक उड़ाने वाली बात है, जस्टिस को सड़कों पे धकेलने वाली बात है, प्रोफेशनलिज्म की बात है। अब मुझे कोई कहे जी कि ये सिटीज़न डॉक्टर है और मुझे कोई शदीद प्रॉब्लम है, कोई शदीद कोविड हो गया है या नमूनिया हो गया है या कोई भी प्रॉब्लम है, तो मैं सिटीज़न डॉक्टर के पास जाऊंगा, मैं तो एक प्रोफेशनल डॉक्टर के पास जाऊंगा ना। अब ये जोक बना लिया, मैंने वो वीडियो देखे, उसमें मतलब अनबिलीवेबल, वो जो हमारे पंजाब में, मतलब पाकिस्तानी पंजाब में जो सर्कस के होते थे ना, चीप किस्म के जो होते थे, उसमें सर्कस लगी होती थी, पिंजरा आता था, उसमें एक जानवर को डाला होता था कि जी ये है, लोग उस पर ढोल बजा रहे हैं, कतलमे खा रहे हैं, जलेबियाँ खा रहे हैं। यही मंजर अब कनाडा में हो गया है। यानी अब कनाडा इस तरह का हो गया है कि ये कोई पंजाब का पिंड बन गया। फॉर गॉड सेक भाई, हम ठीक है ना जी, हाँ ठीक है ना जी, मतलब अनबिलीवेबल, अनबिलीवेबल।
सर्कस नुमा माहौल, पंजाबी सर्कस नुमा माहौल।
और देखिए ये जो हरकतें कर रहे हैं लोग, चंद हज़ार what ever numbers इनके हैं, ये अपनी जगह पे डिस्टेस्टफुल काम कर रहे हैं। मगर मुझे अफसोस है हमारे अपने कनाडा के पॉलिटिशियंस पे, सबसे ज़्यादा अफसोस है प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो, जिन्होंने इस केस को बिल्कुल नॉन प्रोफेशनल डील किया। भाई अगर इनके पास कोई क्रेडिबल लिंक थी।
इंफॉर्मेशन थी निजर के कत्ल के सिलसिला में, जिस तरह उन्होंने पार्लियामेंट में ये बात की, वो पार्लियामेंट में जिस अंदाज के साथ बात की थी, प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो के अपने मोटिव्स नज़र आते थे। मैं ये नहीं कहता कि प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो जो कह रहे थे वो कोई गलत है, हो सकता है उसमें कोई उनके पास वाकई क्रेडिबल इंफॉर्मेशन हो, मगर पार्लियामेंट के अंदर खड़े होके इस तरह का मजाक बनाना, इस तरह का सीन कायम करना, वो एक बहुत बड़ा मसला था। अब देखिए ना, जैसे अमेरिका में भी आ, कुछ आ, एक खालिस्तानी लीडर के हवाले से कोई एलेज्ड असैसिनेशन प्लॉट की इंफॉर्मेशन सामने आई, वो बल्कि उन्होंने एक डॉजियर इंडियन गवर्नमेंट को अमेरिकन्स ने दिया। कोई किसी कांग्रेस में या मतलब Biden ने कोई कोई खुद से ये स्टेटमेंट नहीं दी, हालांकि उनके पास कनाडा से ज़्यादा क्रेडिबल कोट अनकोट इंफॉर्मेशन थी, अगर वो क्रेडिबल की हम टर्मिनोलॉजी की बात करें। लेकिन ट्रूडो ने तो मजाक बना दिया, जिस तरह उसको पेश किया, जिस तरह इस पर उन्होंने बातचीत की, जिस तरह की हरकतें, अभी पिछले हफ्ते हमने बात की थी, जिस तरह ये खालसा परेड में जाके खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर ऑफ कनाडा उस पर मुस्कुरा रहा है, ठीक है।
और सबसे अफसोस की बात यह है कि ये तमाम वो कल्चर है जो उन मुल्कों में भी नहीं हो रहा अब, जिन मुल्कों से आके ये यहाँ पे किया जा रहा है।
या अनबिलीवेबल।
और ये इतनी हैरत अंगेज़ बात है, ये हमारे कनेडियन सिटीजन्स के कंसर्न की बात है कि ये वो पॉलिटिकल कल्चर है जो कि अब ओरिजिनेटेड कंट्रीज में भी ख़त्म हो गया हुआ है, लेकिन वो यहाँ आ रहा है।
ऐसा ही है, यहाँ आ रहा है, आ चुका हुआ है। और 21वीं सदी में 2024 के साल में बैठे हुए हम किस तरह का तमाशा देख रहे हैं भाई। अभी तो वो, अभी प्राइम मिनिस्टर ने, जैसा मैंने कहा, 18 सितंबर 2023 को कहा था क्रेडिबल इंफॉर्मेशन, पकड़े लोग अब गए आठ नौ महीनों बाद। उस वक्त यूं लगता था कि जैसे कोई बहुत ही बड़े कोई गैंगस्टर्स हैं, इंटरनेशनल लेवल के कोई एजेंट्स हैं, पकड़े वो तीन स्टूडेंट्स आते हैं, ठीक है, और वो भी इत, इतने अरसे बाद, और तमाशा लगाया हुआ प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो ने और उसके कुछ एमपीज ने और उसकी कैबिनेट के लोगों ने, और फिर कैनेडियन मीडिया एक ड्रामा लगाया हुआ है। और फिर ये जो अब ये कोई पिंजरा बना रहे हैं, पहले कुछ महीने पहले हमने देखा कि prime minister, former prime minister Indira Gandhi का मुजस्मा था, कोई पुतला था, उस पर मतलब खून के रंग वाली जो है धारें फेंकी जा रही हैं, और वायलेंस और ग्लोरिफिकेशन ऑफ टेररिज्म को कनाडा में बढ़ाया जा रहा है। मतलब ये है, मतलब as a Canadian journalist, as a Canadian citizen, मैं बहुत कंसर्न हूं कि ये क्या हो रहा है।
मतलब इस किस्म का कल्चर हमारे नौजवान लोगों में ख़ास तौर पे बहुत खौफनाक नताइज का हामिल हो सकता है।
जी।
और इसके साथ साथ ये इस बात का भी बताता है कि हमारा माहौल यहाँ पे किस कदर दहशतनाक हो चुका है, जिसमें कि खून के छींटे दिखाना या इस तरह की चीज़ें दिखाना सड़कों के ऊपर एक रूटीन है, कोई ऐसे बड़े मसले वाली बात नहीं।
जी।
हालांकि इसका नोटिस लिया जाना चाहिए।
नोटिस क्या लेना, अब देखिए ना, ये जो वो एक पिंजरा नुमा दिखा रहे हैं, कह रहे हैं 18 जून को 2023 को निज्जर का कत्ल हुआ था, तो हम 18 जून हमने गिरफ्तार कर लिया मोदी को, और अब हम 18 जून को उसके जो मुजस्मे को हम मारेंगे, असैसिनेट करेंगे। यानी सारे का सारा जो जस्टिस अपने हाथ में लेंगे। यानी कनाडा का जो लॉ एंड ऑर्डर है उसकी कोई परवाह नहीं है, खुद से ही ये अदालतें लगाएंगे, खुद से ही ये तय करेंगे।
नहीं, ये तो देखिए, और खुद ही बहस। लेकिन आपने बहुत अच्छा इसको स्टेट पहले ही कर दिया कि ये जो पंजाबी ड्रामे और सर्कस के माहौल की वो चीज़ें हैं उसको उन्होंने प्ले किया है ऑन द रोड, तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी सूरत है।
जी। ना सिर्फ प्ले किया ऑन द रोड, ड्रामा बना दिया उसको, मजाक बना दिया है, जोक बना दिया।
और तो वो जोक के लिए होते हैं ना, एंटरटेनमेंट।
लेकिन नहीं, ये जोक, हाँ, लेकिन वो अपनी तरफ से एंटरटेनमेंट जोक कर रहे हैं, but they are very serious. Shameful बात यह है कि कैनेडियन अथॉरिटीज कहाँ पे हैं।
हाँ, ये माहौल खराब हो गया है सारा।
ठीक है, कैनेडियन सरकार कहाँ पे है भाई? अभी कुछ साबित तो नहीं हुआ ना। अगर साबित होगा तो ये कैनेडियन सरकार का काम है। Who the hell are citizens, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड के हों, कि वो ये अदालतें लगाएं और अदालतें लगा के सिंबॉलिक फांसियां दें। ये किस किस्म की दहशतगर्दी इस मुल्क में हो रही है, किस किस्म की ये जो है यहाँ सिचुएशन बन रही है, ये अनबिलीवेबल है और हाईली कंडेमेबल है। और मैं फिर दोहराता हूँ, इसमें जो ये हरकतें कर रहे हैं उनकी जहालत तो पता चल ही रही है कि कितने वो जांगली और जाहिल हैं वो लोग। लेकिन जो हमारी सरकार, लॉ एंड ऑर्डर की एजेंसियां हैं, उन पर भी लानत हो। मैं एज अ सिटीज़न उन लॉ एंड ऑर्डर की एजेंसियों से भी एज अ सिटीज़न मेरे पास राइट है, उनसे भी बात करूंगा, what the hell are you doing in this country.
ये सारा पॉलिटिकल प्रोसेस और सिस्टम को चैलेंज है एक तरह से, क्योंकि ये एक नया तरह नई तरह का पॉलिटिकल माहौल जो है उसको जगह दी जा रही है, जो कि बाय इटसेल्फ टेररिज्म का एक एक्ट जो है उसको ग्लोरीफाई करना है। ठीक है, कोर्ट्स पे मुकदमे चलते हैं, ये भी समझ आता है कि आपको किसी भी चीज़ को साबित करने के लिए टाइम दरकार होता है, लेकिन प्रोसेस और सिस्टम, मैं उसके बहुत प्रो हूँ, जिसकी वजह से हम बहुत अरसा कनाडा वेस्ट, बल्कि पूरे वेस्ट का ये एक बहुत बड़ा ट्रेडमार्क रहा है।
जी।
इस पे बहुत ज़्यादा प्राइड फील किया जाता है कि हमारा सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग है, हमारी रवायतें और कल्चर जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो बहुत इंसानी हकूक़ पर मबनी है। लेकिन इस किस्म के कल्चर को फ़रोग, पॉलिटिकल कल्चर को फ़रोग देना इटसेल्फ बहुत अलार्मिंग है। बीसी कोर्ट में उन नौजवानों की वीडियो लिंक्स पर पेशी के मौका पर खालिस्तानी कम्युनिटी के लोगों ने एजेंट ऑफ इंडिया के प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। अब इन सेंटीमेंट्स को आप कैसे देखते हैं? ये उसी से रिलेटेड बात
जी, उसी से रिलेटेड है। अब देखिए, वो एजेंट्स ऑफ इंडिया ये पहले से ही फैसले कर रहे हैं, कोर्ट को फैसला करने देना, प्रोसीडिंग चलने दें कि भाई क्या वाकई ही उन्होंने, अगर पहली बात नंबर एक, क्या वही नौजवान निज्जर के कत्ल में मुलव्वस है? ये फैसला तो कोर्ट ने करना ना। अभी तो आरसीएमपी ने चार्जेस लगाए हैं। ये किस किस्म का मुल्क बन चुका है कनाडा, और ये किस किस्म के जाहिल जांगली लोग हमें ये इस तरह की हरकतें दिखा रहे हैं कि भाई एजेंट्स ऑफ इंडिया। ये तो बात की बात है, पहले तो कोर्ट ने ये इस्टेब्लिश करना है रूल ऑफ लॉ के तहत कि यही वो लोग थे जिन्होंने निज्जर को कत्ल किया। फिर दूसरा मरहला ये है, ये इस्टेब्लिश करना है कि जैसा कि कह रहे हैं जी इंडियन गवर्नमेंट के साथ लिंक्ड है, तो भाई साबित करेंगे ना। जब आप ये साबित करेंगे तभी एजेंट्स ऑफ इंडिया के आप प्ले कार्ड लाएंगे ना।
तभी ये
ये सेंसिटिव मसला है, लॉ का मसला है।
चलिए अब हम आते हैं अमेरिका में सदर Biden ने यूनिवर्सिटियों के अंदर फ़लस्तीन के हक में होने वाले मुज़ाहिरों के तनाज़ुर में बढ़ते Anti-Semitism पर ख़दशे का इजहार क्यों किया है?
देखिए, सदर Biden को कंसर्न है कि यूनिवर्सिटियों में अमेरिका में ख़ास तौर पर जो प्रो पैलेस्टाइन प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसमें Anti-Semitism बढ़ रहा है, न सिर्फ यूनिवर्सिटियों में बल्कि सड़कों पे जो इसराइल के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसमें काफ़ी Anti-Semitism है। तो सदर Biden चूँकि दुनिया के सबसे बड़े पावरफुल मुल्क के सदर हैं और अमेरिका जो है वो इसराइल का बहुत इत्तेहादी है, उनको मदद फराहम कर रहा है, तो सदर Biden का ये कहना बहरहाल इम्पोर्टेंट है। लेकिन अमेरिका को ये भी देखना है कि दुनिया भर में जहाँ कहीं प्रोटेस्ट होते हैं इस तरह के प्रोटेस्ट, जैसे भारत की मिसाल मैं हर बार देता हूँ, भारत में जब भी प्रोटेस्ट हुए तो अमेरिका ने हमेशा भारत को क्रिटिसाइज़ किया, चाहे वो शाहीन बाग के प्रोटेस्ट हों, सीएए के प्रोटेस्ट हों, फार्मर्स प्रोटेस्ट हों, कनाडा ने भी भारत को कंडेम किया। तो ये सब जो है ना अब इनके अपने सर पे आन पड़ी है, तो इनको अंदाज़ा हुआ है कि ये जो प्रोटेस्ट हैं इनके अंदर वायलेंस, ग्लोरिफिकेशन ऑफ टेररिज्म और कितने नेगेटिव एस्पेक्ट्स हैं। तो सदर Biden का चूँकि अब ये इसराइलियों के ख़िलाफ़, यहूदियों के ख़िलाफ़ हो रहा है, तो सदर Biden को पेन महसूस हुई, बड़ी अच्छी बात है, ये सदर Biden ठीक कह रहे हैं। मगर यही फार्मूला सदर Biden को और वेस्टर्न लीडर्स को दूसरे देशों पे भी लगाना चाहिए। जब दूसरे देशों के लोग सरकारें रोकने की कोशिश करते हैं तो फिर अमेरिका या वेस्टर्न वर्ल्ड उनके पीछे जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो क्राइटेरिया अमेरिका या वेस्टर्न वर्ल्ड अपने लिए बेहतर समझता है वही क्राइटेरिया उनको दूसरे देशों के लिए भी रखना चाहिए।
चलिए अब आते हैं भारत के इलेक्शंस की जानिब। तो भारत में इलेक्शंस का तीसरा राउंड मुकम्मल हुआ, ताज़ा प्रोजेक्शंस को आप कैसे देखते हैं? जी तबसरा कीजिए।
जी देखिए, भारत में जो तीसरा अभी फेज़ मुकम्मल हुआ है उसमें मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका और उस असम, इस तरह की रियासतों के गालिबन 93 constituency if I am not wrong हुए हैं और जो वोट परसेंटेज टर्न आउट रहा है वो शायद कोई रफली 62 परसेंट बताया जा रहा है। तो अच्छा वोट टर्न आउट है और प्रोजेक्शंस अब ये हैं भारत में इलेक्शंस के तीसरे फेज़ के बाद सात फेजेज़ हैं, अब तीन फेजेज़ मुकम्मल हो गए हैं, तो तीसरे फेज़ के मुकम्मल होने के बाद प्रोजेक्शन यही है कि बीजेपी का मुकाबला बीजेपी से है। ये बात मैं हर बार कह रहा हूँ इसलिए कि बीजेपी ने अपने लिए बहुत हाई नंबर रखा हुआ है, फोर हंड्रेड प्लस अपने अलायंस के हवाले से, थ्री सेवेंटी अपने हवाले से। तो आ, वैसे तो ये बड़ा आ, मुश्किल नंबर है और इसके बारे में फाइनल जो है प्रोजेक्शन वो तो जब तक इलेक्शन के रिजल्ट सामने नहीं आते, जो सात शायद पाँच छः जून को रिजल्ट्स आएंगे, तब तक नहीं कह सकते। मुझे याद है 2019 के इलेक्शन रिजल्ट्स के हवाले से भी यहाँ हम कनाडा में बैठ के TAG TV के स्टूडियो में जायज़ा ले रहे थे तो हमारे कई मुबसरीन साथियों ने कहा कि बड़ी बात होगी कि अगर एक बार फिर मोदी सरकार की मेजोरिटी बन जाए, क्योंकि 2014 में भी वो मेजोरिटी में आए थे, 2019 के इलेक्शन में उन्होंने 2014 से भी ज़्यादा सीटें ली। तो अब 2024 में क्या आ, वो आ, 2019 से ज़्यादा सीटें ले पाएंगे, ये देख रहे हैं। उन्होंने तो नंबर अपने बड़े बताए हुए हैं, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बीजेपी का मुकाबला बीजेपी से है। जो खबरें भारत से आ रही हैं वो ये है कि शायद इतनी सीटें ना ले पाएँ, लेकिन उनकी मेजोरिटी सरकार बन जाएगी। मेजोरिटी सरकार के लिए 272 सीटें चाहिए बीजेपी को, तो वो तो लेते नज़र आ रहे हैं। मेरा ये पर्सनल ख्याल है, मैं तो ख्याल ही बयान कर सकता हूँ, भारत में जो लोग बैठे हैं वो हमसे बेहतर जानते हैं। मैं सिर्फ ख्याल ही नहीं, मैं 2019 के इलेक्शन रिजल्ट्स की बुनियाद पर ये कह सकता हूँ कि भारत में बीजेपी की सरकार फिर से बन जाएगी, लगता यही है, और वो मेजोरिटी की सरकार होगी।
चलिए अब इस तरफ आते हैं कि भारत के इन इलेक्शंस को दुनिया में भी और भारत में भी इतने संजीदा तरीके से क्यों देखा जा रहा है, ये क्यों इतने अहम इंतखाबात हैं?
बड़े अहम इंतखाबात हैं, इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की ये दो सरकारें मुकम्मल हुई हैं। दस साल उनका टेन्योर हुआ है। बीजेपी की ऑफ कोर्स उन, उनकी पॉलिटिकल पार्टी है, उनकी भी दो सरकारें हैं। तो इन पे दुनिया का बहुत प्रेशर है। भारत के अंदर जो अपोजिशन पार्टियां हैं वो भी बड़ी फ्रस्ट्रेटेड हैं कि भाई मोदी जी को हम किस तरह हराएं, बीजेपी को किस तरह हराएं। हर बीजेपी हरती नज़र नहीं आ रही, मोदी जी हरते नज़र नहीं आ रहे। तो वो ज़्यादा शोर इस तरह डाल रहे हैं कि जी देखेंगे बीजेपी 370 सीटें ले भी पाती हैं या नहीं। वो ख़ुद अपने जीते जीतने की बातें नहीं कर पा रहे जो भारत की अपोजिशन पार्टियां, वो ये लगा रहे हैं जी देखते हैं कि बीजेपी 370 सीटें ले भी पाती है या नहीं ले पाती। तो इस तनाज़र में जो बीजेपी की प्रोजेक्शंस हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। फिर इंटरनेशनली चूँकि भारत ने इन 10 सालों में काफ़ी तरक्की की है, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे भी आए हैं, तो भारत खटक रहा है इंटरनेशनल लेवल पे भी दुनिया को कि भारत इतनी तेज़ी से आगे क्यों जा रहा है। विद इन भारत भी अपोजिशन पार्टियों को फ्रस्ट्रेशन है, खटक रहे हैं कि भाई बीजेपी इतना आगे क्यों जा रही है। तो इसलिए ये इलेक्शन बड़े इंपॉर्टेंट है।
मेरा ख्याल है कि बहुत ज़्यादा चेंजेस, ड्रास्टिक चेंजेस जो आई हैं उसकी वजह से हाईलाइटेड रहा है भारत इन पूरे पूरे प्रोसेस में। और उसके बाद फिर एक ख़ास अरसे के बाद एक प्राइम मिनिस्टर का अपने आप को दोबारा मनवाना, उस पर एक और माइलस्टोन है शायद।
ये भी एक फैक्टर है। और दूसरा ये है कि चूँकि भारत अब इंटरनेशनल स्टेज पे बहुत बड़ा प्लेयर है, तो वेस्टर्न वर्ल्ड चाहती है कि भाई ये प्लेयर ठीक है रहे, मगर हमारी मर्ज़ी के मुताबिक रहे। चूँकि यूक्रेन रूस की जंग के चक्कर में, जो असल में रूस और वेस्ट की जंग है, भारत ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा, दोनों के साथ अच्छे तल्लुकात रखे भारत ने, यूक्रेन के साथ भी, रूस के साथ भी, वेस्टर्न वर्ल्ड जो यूक्रेन के पीछे है उनके साथ भी। तो उसमें भी फिर भारत एक ग्लोबल लीडर के तौर पर बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो वेस्टर्न वर्ल्ड चाहती है कि इतनी तेज़ी से आगे ना बढ़े, कुछ हमारे भी कंट्रोल में रहे, ये भी एक फैक्टर है। तो इसलिए नज़रें हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी की, वो चाहते हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी के बीजेपी की माइनॉरिटी सरकार बने। अगर ये माइनॉरिटी सरकार बनेगी तो वो ज़रा उनको ब्लैकमेल इंटरनली भी भारत से करवा सकेंगे, इंटरनेशनली भी करवा सकेंगे।
ज़ाहिर है जो भी ये तो इंटरनेशनल फैक्ट है इस वक्त जो हुकूमतें मजबूत नहीं होती, ज़्यादा वोट, ज़्यादा सीटें लेके नहीं आती, उनके अंदर प्रॉब्लम ही रहता है और मुल्क भी इंस्टेबल रहता है, यानी बहुत से काम नहीं हो पाते। चलिए अब इसी सूरत हाल के साथ हम चलते हैं पाकिस्तान की तरफ। तो पाकिस्तानी फ़ौज के I S P R ने Imran Khan की जमात से किसी किस्म की बातचीत के इम्कान को रद्द कर दिया है और 9 मई के ज़िम्मेदारान पर सख्त कार्रवाई का अंदिया दिया है। फ़ौज की तरफ से Imran Khan की जमात को क्यों इतना टफ टाइम दिया जा रहा है?
देखिए, बात यह है कि पाकिस्तानी फ़ौज के I S P R ने जिसको जो उनका इंफॉर्मेशन का डिपार्टमेंट है उसके एक मेजर जनरल जो हेड हैं उन्होंने एक एक रोज़ पहले अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उनकी रूटीन की होती है, I S P R वहाँ अपनी रूटीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस करता रहता है, उसमें चूँकि पाकिस्तान में पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी बहुत है तो वो उनको बार बार आना पड़ता है, मीडिया पे बताना पड़ता है, बहुत सारे सवाल होते हैं। चूँकि आजकल पाकिस्तान में ये बात चल रही है क्या Imran Khan की जमात पीटीआई की कोई डील होने वाली है पाकिस्तानी फ़ौज के साथ, तो Imran Khan भी चूँकि जेल में बैठे हुए ख़त लिखते रहते हैं, आर्टिकल लिखते रहते हैं, स्टेटमेंट्स देते रहते हैं, वो बहुत एंटी फ़ौज हैं और ख़ास तौर पर जो इस वक्त फ़ौज की इस्टेब्लिशमेंट है उसके बहुत ख़िलाफ़ हैं। तो फिर फ़ौज को भी ज़रूरत पड़ती है कि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। तो इसी पॉइंट ऑफ व्यू को देने की खातिर I S P R के हेड ने ये कहा कि चूँकि ये र्यूमर्स चल रही हैं, उन्होंने कहा ऐसी कोई र्यूमर्स में सच्चाई नहीं है, ये सिर्फ र्यूमर्स हैं, हमारी जमात की कोई डील इनसे नहीं होने जा रही। और फिर उन्होंने ये कहा कि जो बातचीत होती है वो सियासी जमातों के बीच में होती है, हम फ़ौज हैं, हम एक इदारा हैं, इदारों की कोई डील नहीं होती। खैर, ये भी उनका कहने की हद तक स्टेटमेंट थी। इनफैक्ट वही पाकिस्तान आर्मी ही सबको डील देती है और डील भी देती है जब उनकी ख्वाहिश होती है, और जब उन्होंने शिकंजा खींचना होता है तो शिकंजा भी खींचते हैं। और Imran Khan उनके बड़े लाडले रहे हैं, अभी भी फ़ौज के अंदर Imran Khan के लिए बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर है, मगर Imran Khan ने इतनी जिसे कहते हैं ना ख़तरनाक पॉलिटिक्स की है, इतनी डेंजरस पॉलिटिक्स की है कि उसके बाद फ़ौज के लिए मुमकिन नहीं रहा कि Imran Khan को वो बहुत डील दे सकें। और मैं ये नहीं कहता, पाकिस्तान से जो खबरें आ रही हैं वो हमें ये बताती हैं, ऐसी बात नहीं है कि फ़ौज की और पीटीआई के लोगों की आपस में बातचीत नहीं हो रही, उनकी बातचीत हो रही है।
वो तो मुसलसल शायद जारी है।
हाँ, वो तो रहती है, लेकिन वो Imran Khan की जो है हीटेड स्टेटमेंट्स हैं, वो आ जाती हैं तो वो जो बातचीत हो रही होती है, वो बातचीत फिर आगे नहीं बढ़ पाती। तो Imran Khan खुद ही अपने पाँव पे काफ़ी कुल्हाड़ियाँ मार चुके हैं। इसलिए मुझे नहीं लगता कि जब तक आर्मी के चीफ मिस्टर आसिम मुनीर हैं, अभी दो साल और हैं, शायद उनकी फर्दर भी एक्सटेंशन हो जाए दो सालों बाद, you never know in Pakistan, तो जब तक बहरहाल वो चीफ हैं तो Imran Khan उनको बुरा भला कहने से बाज नहीं आएंगे और Imran Khan और उनकी जमात को रिलीफ नहीं मिलेगा जो वो देखना चाहते हैं। तो इस सारी सूरत हाल में फिर ये जो 9 मई वाला मामला, इस पर मैं ज़रूर बात करूंगा क्योंकि 9 मई अब कल ही है और 9 मई का जो वाक़या है वो कभी Imran Khan और उनकी जमात के लोग कहते हैं कि ये आ, ये खुद फ़ौज ने करवाया था, जिसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहते हैं, वो कहते हैं खुद ही फ़ौज ने करवाया था। आ, लेकिन जो शवाहिद हैं, जिस तरह वो हुआ था, मुझे याद है इस 9 मई के वाक़े के बाद Imran Khan ने जिस तरह कोर्ट में ही बैठे हुए कहा था कि मुझे फ़ौरन छोड़ो वरना जो कुछ 9 मई को हुआ है वो फिर इससे ज़्यादा ख़तरनाक होगा। फवाद चौधरी उस वक्त इनके मिनिस्टर थे, शाह महमूद कुरैशी थे, इनके और लोग थे, वो सब यही जैसे जश्न मना रहे थे 9 मई को हमने बहुत अजीम काम काम कर दिया। तो अब वो कहते हैं 9 मई हमने करवाया ही नहीं है, तो वो तो फ़ौज ने खुद ही करवाया था। तो ज़ाहिर है ये स्टेटमेंट भी Imran Khan उनकी पार्टी की तरफ से फ़ौज के लिए मज़ीद इरिटेटिंग है। तो पाकिस्तान में सब कुछ पाकिस्तान आर्मी है। पाकिस्तान आर्मी के साथ मैस करके पॉलिटिकल कोई भी जमात हो, वो अपने आप को जो मर्जी समझ ले, वो कहीं नहीं जा सकती, कहीं आगे नहीं बढ़ सकती।
चलिए अब इस डील और ढील के हालात में पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी क्या फ्यूचर है?
देखिए, पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का फ्यूचर तो फ़ौज के हाथ में है, सीधी सी बात है। पाकिस्तान की सियासी जमातें, पॉलिटिकल पार्टीज़ इस काबिल नहीं हैं कि वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ला सकें। जहाँ पे पाकिस्तान में फ़ौज बहुत सारा मैस करती है, वहाँ पर ये पॉलिटिकल पार्टियाँ और इनके लीडर्स भी कोई कम मैसी नहीं है, ये भी कोई समझदार लोग नहीं है। और इस सारी सूरत हाल में स्टेबिलिटी बहरहाल पाकिस्तान में आएगी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जब फ़ौज चाहेगी, और फ़ौज वो स्टेबिलिटी नहीं चाहेगी। फ़ौज अपनी ही वहाँ पे सुप्रीमेसी चाहेगी और इन पार्टियों को आपस में एज यूजुअल लड़ने मरने देगी और जहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी वो अपना किरदार फ़ौज अदा करती रहेगी। जहाँ तक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का ताल्लुक है, वो फ़ौज का ख्याल है कि हम वो भी हम ही लाने वाले हैं।
अब तक तो पाकिस्तान में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी फ़ौज के मुकम्मल कंट्रोल के बावजूद आ नहीं सकी। अभी जो बहुत बुरा हाल हुआ हुआ था, तो अब फ़ौज ने सऊदी अरब को, अमेरिका को कुछ मतलब एक तरह से इंश्योरेंस दी है कि भाई आप ना घबराएं, हम पीछे खड़े हैं, आईएमएफ का भी पैसा आने दें, कुछ सऊदियों की, यूएई की भी इन्वेस्टमेंट आने दें। तो फ़ौज उसमें ये किरदार अदा कर रही है। लेकिन देखिए, इसमें फ़ौज कोई बहुत कामयाब नहीं होगी। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आती है ऑर्गेनिक इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ से। अब पाकिस्तान में पाकिस्तान के अपने बिजनेसमैन वहाँ पे पैसा नहीं लगाना चाहते, तो कैसे एक्सपेक्ट कर किया जा सकता है कि बाहर के इन्वेस्टर जाएंगे, चूँकि वहाँ पे बिजनेस की एनवायरनमेंट ही फेवरेबल नहीं है। तो उसमें इकोनॉमिक स्टेबिलिटी ठीक है, अमेरिका को इंश्योरेंस दे के जी हम आपके मसाइल या आपकी कुछ मदद कर देंगे रीजन में, आईएमएफ लोन दे देगा, मगर आईएमएफ का लोन देना पाकिस्तान को, पाकिस्तान के ऊपर मज़ीद बोझ का बढ़ना है, कर्जे बढ़ने हैं, तो इसलिए ये कोई इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं है। सऊदी अरब जो पैसा लगाना चाह रहा है या यूएई, वो अब पाकिस्तान को खैरात नहीं देना चाह रहे। वो कह रहे हैं कि भाई हमें फिजिबिलिटी दिखाएं, अगर हम माइंस में, एग्रीकल्चर में पैसा लगाएं तो उसका कोई हमें इन्वेस्टमेंट का कोई रिटर्न है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट है या नहीं है। तो इसीलिए अभी सऊदी डेलीगेशन पाकिस्तान गया हुआ था। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पाकिस्तान में सत्तर पचहत्तर साल से नहीं आ सकी, आती नज़र भी नहीं आएगी। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी ऑर्गेनिक लेवल की न थी न है।
आज का बिला तकल्लुफ़ तबसरे करने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का बिला तकल्लुफ़ शो मेरे और ताहिर गोरा के साथ देखने का बहुत शुक्रिया। आप हमारे TAG TV के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इसी चैनल पर मौजूद डोनेट के बटन को दबाकर आप पेट्रियन, PayPal या क्रेडिट कार्ड के जरिए डोनेट कर सकते हैं। Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.